हेलो दोस्तों, आज हम कंपेयर करने वाले हैं Ashok Leyland Bada Dost i4 को Maruti Suzuki Super Carry के साथ। जैसा कि आपको पता होगा, Ashok Leyland Bada Dost अभी कुछ दिनों पहले ही मार्केट में लॉन्च हुआ है और मारुति का जो सुपर कैरी है ये पहले से ही मार्केट में है। इसको कंपनी ने बी एस सिक्स में अपग्रेड कर दिया है। जो अशोक लेलैंड का bada dost है, ये दोस्त प्लेटफॉर्म में अशोक लेलैंड के द्वारा बी एस सिक्स वर्जन में लॉन्च किया गया है। ये जो गाड़ी है मार्केट में बहुत ज़्यादा पसंद की जा रही है, इसका बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव फीडबैक आ रहा है। दूसरा जो मारुति का सुपर कैरी है, ये पहले से ही बी एस फोर में अवेलेबल था, अभी कंपनी ने इसको बी एस सिक्स में अपग्रेड कर दिया है। तो दोस्तों शुरू करते हैं दोनों गाड़ियों के कंपैरिजन को। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। सबसे पहले देखेंगे दोनों मॉडल के इंजन को। Ashok Leyland Bada Dost i4 में आपको 1.5 लीटर का तीन सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है। इसमें आपको लीन नॉक्स टेक्नोलॉजी के साथ ये इंजन मिलता है। वहीं बात करें Maruti Suzuki Super Carry की, इसमें आपको multi point fuel injection engine मिलता है, जो कि चार सिलेंडर के साथ आता है और ये एक पेट्रोल इंजन है। तो यहाँ पर इंजन में जो हमको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अशोक लेलैंड में तीन सिलेंडर, मारुति में चार सिलेंडर इंजन है। अगला बात करें इंजन के डिस्प्लेसमेंट की, तो अशोक लेलैंड में आपको चौदह सौ अठहत्तर सीसी का डिस्प्लेसमेंट मिलता है। वहीं Maruti Suzuki Super Carry में आपको ग्यारह सौ छियानवे सीसी का डिस्प्लेसमेंट मिलता है। तो डिस्प्लेसमेंट के मामले में अशोक लेलैंड का engine Maruti Suzuki Super Carry से आगे है। अगला हम देखेंगे दोनों गाड़ियों की पावर को। Ashok Leyland Bada Dost i4 आपको 80 हॉर्स पावर तैंतीस सौ आर पी एम में देता है। वहीं Maruti Suzuki Super Carry आपको बहत्तर हॉर्स पावर छः हज़ार आर पी एम में देता है। तो इंजन के पावर के मामले में अशोक लेलैंड का bada dost i4 मारुति के सुपर कैरी से आगे है। अगला फीचर हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के इंजन के टॉर्क के बारे में। अशोक लेलैंड का इंजन आपको 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है 1600 से 2400 आरपीएम में। वहीं Maruti Suzuki Super Carry का इंजन आपको 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है 3000 आरपीएम में। तो यहाँ पर अशोक लेलैंड टॉर्क के मामले में Maruti Suzuki Super Carry से बहुत आगे है। अगला दोस्तों हम देखेंगे दोनों गाड़ियों के क्लच को। अशोक लेलैंड में आपको 240 एम एम का क्लच मिलता है, जो कि आपको केबल ऑपरेटेड रहता है। वहीं Maruti Suzuki Super Carry में आपको single plate dry friction clutch मिलता है। अशोक लेलैंड के क्लच को ऑपरेट करना बहुत ईजी है, क्योंकि ये केबल ऑपरेटेड है।
दोस्तों, हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के अगले फीचर के बारे में। Ashok Leyland Bada Dost में आपको transmission fully synchronised five speed manual with cable shift मिलता है। इसको ऑपरेट करना बहुत ईजी है क्योंकि इसको केबल के द्वारा ऑपरेट करना पड़ता है। वहीं Maruti Suzuki Super Carry में आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, जिसमें आपको फाइव फॉरवर्ड एंड एक रिवर्स गियर मिलता है। दोस्तों, बात करें दोनों मॉडल्स के स्टीयरिंग के बारे में। अशोक लेलैंड में आपको पावर स्टीयरिंग मिलता है, इसके साथ आपको एडिशनल टिल्टेबल कॉलम मिलता है जो कि ड्राइवर के लिए बहुत ही ज़्यादा सुविधाजनक रहता है। वहीं आपको Maruti Suzuki Super Carry में सिर्फ मैनुअल स्टीयरिंग मिलता है, rack and pinion gear type वाला। तो अशोक लेलैंड में जहां पावर स्टीयरिंग आ रहा है, Maruti Suzuki में आपको नॉर्मल स्टीयरिंग मिल रहा है। अगला हम बात करें दोनों मॉडल्स के ब्रेक्स की, तो अशोक लेलैंड में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है। ऐसे ही Maruti Suzuki Super Carry में भी फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है। तो दोनों ही कंपनियां अपने मॉडल्स में डिस्क और ड्रम ब्रेक दोनों का फीचर दे रही हैं। दोस्तों, अगर बात करें हम अगले फीचर के बारे में, जो है कि सस्पेंशन। अशोक लेलैंड में आपको फ्रंट में पैराबोलिक सस्पेंशन मिलता है और रियर में सेमी इलेक्ट्रिकल सस्पेंशन मिलता है। वहीं Maruti Suzuki Super Carry में आपको फ्रंट में कॉयल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलता है और रियर में आपको लीफ स्प्रिंग रिजिड एक्सल वाला सस्पेंशन मिलता है। तो दोस्तों, यहाँ पर सस्पेंशन के मामले में अशोक लेलैंड का bada dost मारुति से आगे है, क्योंकि इसमें फ्रंट में पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिया है जो कि हैवी लोड के लिए बहुत बढ़िया है। दोस्तों, अगर बात करें दोनों मॉडल्स के टायर्स के बारे में, तो अशोक लेलैंड में आपको सेवन आर फिफ्टीन के ट्यूब टायर मिलते हैं ट्वेल्व पी आर के साथ। वहीं आपको Maruti Suzuki Super Carry में सिर्फ एट पी आर के टायर मिलते हैं। जहां अशोक लेलैंड के टायर का डाया और साइज बड़ा है, वहीं Maruti Suzuki Super Carry के टायर का साइज और डाया कम है। अगला हम बात करें दोनों मॉडल्स के वेट के बारे में। अशोक लेलैंड का ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि जी वी डब्ल्यू चौंतीस सौ नब्बे के जी रहता है, Maruti Suzuki का सोलह सौ के जी रहता है। अशोक लेलैंड का पेलोड 1860 के जी रहता है, Maruti Suzuki का पेलोड 740 के जी रहता है। तो अशोक लेलैंड की गाड़ी वेट के मामले में Maruti Suzuki Super Carry से बहुत आगे है। अगर बात करें दोनों मॉडल्स की सीटिंग कैपेसिटी के बारे में, अशोक लेलैंड में आपको जहां पर तीन लोगों के बैठने की व्यवस्था मिलती है, एक ड्राइवर और दो को ड्राइवर। वहीं Maruti Suzuki Super Carry में आपको सिर्फ दो लोगों के बैठने की व्यवस्था मिलती है, एक ड्राइवर और एक को ड्राइवर। तो अशोक लेलैंड में यहाँ पर ज़्यादा लोगों के बैठने की सुविधा है।
अगला हम बात करें दोनों मॉडल्स के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में। अशोक लेलैंड में आपको 50 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है bada dost आई फोर में, और Maruti Suzuki Super Carry में आपको सिर्फ 30 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। तो फ्यूल टैंक के मामले में भी Ashok Leyland Maruti super carry से बहुत ज़्यादा आगे है। दोस्तों हम बात करेंगे अगले फीचर के बारे में। हम देखेंगे दोनों मॉडल्स की डायमेंशंस को। अशोक लेलैंड का व्हील बेस पच्चीस सौ नब्बे एम एम, Maruti Suzuki का व्हील बेस इक्कीस सौ दस एम एम। अशोक लेलैंड का ओवरऑल लेंथ पचास सौ पच्चीस एम एम, सुपर कैरी का ओवरऑल लेंथ अड़तीस सौ एम एम रहता है। अशोक लेलैंड की विड्थ अठारह सौ बयालीस एम एम, सुपर कैरी की विड्थ पंद्रह सौ बासठ एम एम रहती है। अशोक लेलैंड के कैबिन की ओवरऑल हाइट बीस सौ इकसठ एम एम, वहीं Maruti Suzuki Super Carry के कैबिन की हाइट अठारह सौ तिरासी एम एम रहती है। तो यहाँ पर लेंथ, विड्थ, हाइट और व्हील बेस के हिसाब से अशोक लेलैंड आगे है। बात करें दोनों मॉडल्स के प्राइस के बारे में तो अशोक लेलैंड का जो bada dost आई फोर है वो आपको सेवन पॉइंट सेवन फाइव से सेवन पॉइंट नाइन नाइन लाख तक मिल जाता है और Maruti Suzuki Super Carry आपको फोर पॉइंट वन लाख तक मिल जाता है। ये जो प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ ये एक्स शोरूम प्राइस है। तो दोस्तों हमने देखा कि Maruti Suzuki Super Carry जो कि कम लोड ले जाने में सक्षम है, वहीं अशोक लेलैंड का bada dost ज़्यादा लोड ले जा सकता है, क्योंकि इसमें जो अशोक लेलैंड ने ज़्यादा लोड ले जाने की कैपेसिटी के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया है। दोस्तों आशा करता हूँ आपको दोनों मॉडल्स के सारे फीचर्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे और आप अपने एप्लीकेशन के हिसाब से आपको अब पता चल गया होगा कि आपके लिए कौन सी गाड़ी बेस्ट है। दोस्तों अगर आपको ऐसे ही किसी और मॉडल्स का कंपैरिजन वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं उस सब्जेक्ट में आपके लिए वीडियो बना के डालूंगा। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको फ्यूचर में मेरे सारे वीडियोज़ ऐसे ही मिलते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।